दोस्तों, इस वीडियो में हम आपको paytm account बनाने का A to Z complete process KYC complete करने के साथ साथ बताने वाले हैं। इसके साथ साथ हम आपको बताएंगे कि इसमें हम अपना bank account भी कैसे लिंक करते हैं। तो आइए शुरू करते हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले हमें प्ले स्टोर से अपना paytm ऐप इंस्टॉल करना है। इसका लिंक हमने डिस्क्रिप्शन में भी दे रखा है। उसके बाद सिंपल सा हमें इसे ओपन करना है। जब हम इसे ओपन करते हैं तो सबसे पहले हमें अपना वो मोबाइल नंबर इंटर करना है जो हमारे bank account के साथ लिंक है। उसके बाद हमें प्रोसीड सिक्योरली के ऑप्शन पे क्लिक करना है, परमिशन अलाउ करना है, सभी परमिशन अलाउ करते जाना है। अब दोस्तों दोबारा से हमें अपना सिम कार्ड सेलेक्ट करना है। सिम कार्ड सेलेक्ट करने के बाद हमें नीचे प्रोसीड का ऑप्शन मिलता है, उस पर क्लिक करना है। अब दोस्तों हमें यहाँ पर कुछ सेकंड्स के लिए वेट करना है। हमारे मोबाइल नंबर पर ओटीपी सेंड किया जाता है जो कि ऑटोमेटिकली डिडक्ट हो जाता है, लेकिन इसके पहले हमारा यहाँ पर मोबाइल नंबर वेरिफिकेशन होता है। अब दोस्तों जब हमारा मोबाइल नंबर सक्सेसफुली वेरीफाई हो जाता है तो हमें दो ऑप्शन मिलता है। अब दोस्तों हमें क्रिएट ए न्यू अकाउंट के ऑप्शन पे क्लिक करना है। इस ऑप्शन पे जैसे ही हम क्लिक करते हैं तो हमें अपना paytm का डैशबोर्ड मिलता है। अब दोस्तों नीचे हमें दो ऑप्शन मिलता है। अब हमें डायरेक्टली यहाँ से bank account ऐड करना होता है, नहीं करना है तो हमें I will link bank account later का ऑप्शन मिलता है, उस पर क्लिक करना है। जब हम इस पर क्लिक करते हैं तो अब आप इसका यूजर इंटरफेस देख पा रहे हैं। अब दोस्तों सबसे पहले हमें अपना KYC कंप्लीट करना होता है। इसके लिए हमें ऊपर कॉर्नर में दिख रहे अपने आइकन पे क्लिक करना है। उसके बाद हमें अपना मोबाइल नंबर यहाँ पर शो होता है। अब दोस्तों इस पेज को ऊपर की तरफ हमें स्क्रॉल करना है। उसके बाद हमें नीचे प्रोफाइल सेटिंग का ऑप्शन मिलता है, उस पर क्लिक करना है। उसके बाद हमें ऊपर प्रोफाइल का ऑप्शन मिलता है, उस पर क्लिक करना है। अब दोस्तों जब आप इस ऑप्शन पर क्लिक करते हैं तो अब दोस्तों सबसे पहले आपको ऊपर में अपना नाम डालना है। उसके बाद आपको अपना ईमेल आईडी, उसके बाद आपको अपना मोबाइल नंबर डालना है। नीचे में आप paytm वॉलेट स्टेटस इनएक्टिव देख पा रहे हैं। आपको सबसे पहले अपना वॉलेट को एक्टिवेट कर लेना है। इसके लिए आपको एक्टिवेट नाउ का ऑप्शन मिलता है, उस पर क्लिक करना है। जब आप उस पर क्लिक करते हैं तो अब आपको यहाँ पर अपना वेरिफिकेशन के लिए डॉक्यूमेंट सेलेक्ट करना है। फॉर एग्जांपल आप आधार कार्ड सेलेक्ट कर सकते हैं, PAN card, passport, voter ID, driving licence, इसके अलावा नरेगा जॉब कार्ड भी सेलेक्ट कर सकते हैं। जो भी डॉक्यूमेंट आपके पास है उसे सेलेक्ट कर लेना है। हम वोटर आईडी सेलेक्ट कर लेते हैं। अब हमें वोटर आईडी का नंबर यहाँ पर इंटर करना है, उस पर जो नाम लिखा है उसे इंटर करना है, टर्म्स एंड कंडीशन एक्सेप्ट करना है। उसके बाद हमें नीचे एक्टिवेट माई वॉलेट का ऑप्शन मिलता है, उस पर क्लिक करना है। जब हम उस पर क्लिक करते हैं तो आप यहाँ पर देख पा रहे हैं कि हमारा वॉलेट सक्सेसफुली एक्टिवेट हो चुका है, हमारा KYC कंप्लीट हो चुका है। अब दोस्तों फाइनली हमें यहाँ से बैक आना है। अब दोस्तों जब हम बैक आ जाते हैं तो हमें बैक आने के बाद इसी पेज में ऊपर की तरफ पेमेंट सेटिंग का ऑप्शन मिलता है, इस पर क्लिक करना है। जब हम इस ऑप्शन पर क्लिक करते हैं तो अब हमें ऊपर में UPI linked bank account का ऑप्शन मिलता है, इस पर क्लिक करना है। जब हम इस पर क्लिक करते हैं तो अब हमें कुछ इस प्रकार का पॉपअप मिलता है। नीचे रीएक्टिवेट यूपीआई अकाउंट का ऑप्शन होता है, इस पर क्लिक करना है। उसके बाद सबसे पहले हमें अपना bank account सेलेक्ट करना है जिस बैंक में हमारा अकाउंट है। अब दोस्तों आप यहाँ पर देख पा रहे हैं कि हमारा bank account सक्सेसफुली फाइंड हो चुका है। अब दोस्तों हमें इस bank account के लिए यूपीआई पिन क्रिएट करना होता है। अब दोस्तों आपको यहाँ पर ध्यान देना है कि अगर आप paytm account में फर्स्ट टाइम अपना bank account ऐड कर रहे हैं तो आपको अपना पिन सेट करने के लिए सेट यूपीआई पिन का ऑप्शन मिलता है। अगर आप पहले से अपना कोई bank account link किए थे और उसे हटा दिए थे, दोबारा से आप लिंक कर रहे हैं, तो आपको अपना पिन क्रिएट करने के लिए चेंज यूपीआई पिन के ऑप्शन पे क्लिक करना होता है, जैसा कि आप अपने स्क्रीन पर देख पा रहे हैं। अब दोस्तों जब आप इस चेंज यूपीआई पिन के ऑप्शन पे क्लिक करते हैं तो अब आपको यहाँ पर अपना बेसिक डेबिट कार्ड का डिटेल्स इंटर करना होता है। उसके बाद आपके मोबाइल नंबर पर ओटीपी सेंड किया जाता है, जो कि ऑटोमेटिकली डिडक्ट हो जाता है। आपको अपना मनपसंद का यूपीआई पिन क्रिएट करना होता है। दोबारा से उसी यूपीआई पिन को कंफर्म करके आप अपना यूपीआई पिन आसानी से बना सकते हैं। तो दोस्तों इस प्रकार आप अपने paytm वॉलेट को आसानी से एक्टिवेट कर सकते हैं, उसका KYC complete कर सकते हैं और उसमें आप अपना bank account link करके बहुत सारे बेनिफिट्स आसानी से उठा सकते हैं। तो दोस्तों I hope कि मैंने जो आपको जानकारी दी वो आपको पसंद आई। पसंद आई तो लाइक करें, फ्रेंड्स में शेयर करें और इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो ऐसे ही टेक रिलेटेड जेन्युइन कंटेंट देखने के लिए इस चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर करें। तो बस मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक्स के साथ। तब तक के लिए बाय, नमस्कार, आपका दिन शुभ हो।